Tomarket अब एयर ड्रॉप की तरफ आ चुका है। एयर ड्रॉप के इन लोगों ने स्टेप्स जो हैं वो बताना स्टार्ट कर दिए हुए हैं, ठीक है। आप अपनी स्क्रीन पे देख पाओगे, पहले तो आपके लेवल जो थे वो इन लोगों ने कंफर्म किए थे, फिर आपको बताया गया था कि यार लेवल के ऊपर आपको एयर ड्रॉप मिलने वाला है। टोटली लेवल बेस्ड सिस्टम है। देखो यहाँ पे आपका जो लेवल है ये इसके हिसाब से आपको एयर ड्रॉप दिया जाएगा। फिलहाल इन्होंने कुछ अनाउंसमेंट किया है, उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। देखो पहले यहाँ पे देखो टास्क में आते हो आप लोग, टास्क में थोड़ा सा स्क्रॉल करके आपको यहाँ पे बताया गया था टी जी ई स्टेप वन, ठीक है। स्टेप वन आपका ये था कि आपने अपने नेम के साथ जो है इसको कंफर्म करना था टमाटर लगा के। जैसे ही टमाटर लगा देते हो यहाँ पे क्लेम कर लेना आपने, ठीक है। क्लेम करके आपका स्टेप वन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद अभी इन्होंने अनाउंसमेंट यहाँ पे देखो इनके ऑफिशियल चैनल पे चलते हैं, जहाँ पे देखो स्टेप टू आपका यहाँ पे बता दिया bronze level होना चाहिए, यानी कि लेवल फोर ब्रॉन्ज आपका होना चाहिए। यहाँ पे अब मसले की बात यह है कि ये टी जी ई का मतलब यहाँ पे ये होता है टोकन जनरेशनल इवेंट, ठीक है। मतलब आपके टोकन जो है जनरेट होंगे इकतीस को, इकतीस को टोकन जनरेट होंगे, लेकिन इन लोगों ने ये नहीं बताया कि हम अभी लिस्टिंग कर रहे हैं या नहीं। देखो टेक्निकली ये दोनों चीज़ें अलग अलग होती हैं, टोकन जनरेशनल इवेंट और लिस्टिंग दोनों अलग चीज़ हैं, दोनों का आपस में कोई इतना खास लेना देना नहीं है। हाँ लेना देना इस वे में है कि टोकन जब जनरेट हो जाएगा तभी उसकी लिस्टिंग होगी। अब देखो लेवल जो है प्लेटिनम वन तक मैं भी पहुंच पाया हूँ बहुत ही मुश्किल से, डेढ़ सौ दो सौ रेफल्स लेने के बाद। अभी मैं ये सोच रहा था यार काफ़ी ज़्यादा जो लोग हैं वो इससे भी ज़्यादा नीचे होंगे। You are in top one. देखो बहुत ही रेयर लोग होंगे जो लेवल आठ या नौ तक जा पाए होंगे, वो वही होंगे जो मोस्टली इन्फ्लुएंसर्स होंगे, यूट्यूबर्स होंगे, या जिनके पास बहुत ज़्यादा रेफल्स होंगे। अब बात यहाँ पे ये निकल के आती है, पहले देखो अगर आपका लेवल वन है, टू है, थ्री है, फोर है, तो आपको यहाँ पे थ्री तक तो कुछ भी नहीं मिलने वाला, और आपका लोएस्ट जो लेवल है वो फोर है। तो लोएस्ट लेवल पे अगर आप सोच के बैठे हो आपको चालीस पचास डॉलर मिलेंगे तो ऐसा नहीं होने वाला भाई। सीधी सी बात है, लेवल आपके जो एयर ड्रॉप की अमाउंट है उसको रिफ्लेक्ट करेगा। जितने कॉइन्स होंगे और जितना लेवल होगा उसको ये मर्ज करके आपको ये बताएंगे आपको इतने ज़्यादा कॉइन्स मिले हैं इस हिसाब से, ठीक है। अब लेवल फोर के ऊपर लास्ट और लोएस्ट लेवल है, दस या बारह डॉलर या पंद्रह डॉलर, इससे ज़्यादा नहीं मिलने वाले, ठीक है। इतने ही कॉइन्स आपके पास जनरेट होंगे। अभी इसके बाद पूरी जो टोकनॉमिक्स की इसकी लिस्ट है वो निकल के आई नहीं है ऑफिशियली, ठीक है। फिर सिल्वर पे आ जाओगे, सिल्वर पे आपको ये क्या ही देंगे, सिल्वर पे भी आपको दस बीस से ज़्यादा नहीं मिलने वाले। और मैं आपको यहाँ पे बताऊँ, अगर आपको लेवल जो सेवन प्लस है, सेवन प्लस भाई मुझे भी इतना कोई ख़ास एयर ड्रॉप इससे नहीं नज़र आता हुआ नज़र आ रहा, ठीक है। अभी मेरा लेवल सेवन है तो कहाँ तक ही पहुँच सकता हूँ मैं, यहीं पे रहने वाला है भाई, लेवल सेवन से ऊपर मैं नहीं जा सकता। और मेरे दो सौ रेफल्स।
थे, ठीक है। आपको मैं ये भी कंफर्म कर दूं। और अगर आप बहुत ही लकी थे इसमें, बहुत ज़्यादा लकी थे, तो भाई होप करता हूँ मैं कि आपका लेवल जो है कम से कम कम से कम कैटेगरी में फॉल करे, कम से कम आप ऊपर आ सको। ऊपर कहाँ तक आ सको <laughs> यार, यहाँ पे जो इन्होंने लोएस्ट लेवल दिया। देखो सीधी सी बात है, अभी ये स्टेप टू है, उसके बाद स्टेप थ्री में ये आपको क्या क्राइटेरिया बोलते हैं उसके बारे में अभी कुछ अता पता है नहीं, लेकिन यार यही क्राइटेरिया होगा। तो अभी भी आपका लेवल जो है वो लेवल थ्री से बिलो है, ठीक है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप इसको छोड़ सकते हो, क्योंकि आपका लेवल अब इससे ज़्यादा ऊपर आ नहीं सकता, ठीक है। अगर आप दो लेवल पे बैठे हुए तो मुझे नहीं लगता कि आप इसको लेवल फोर से ऊपर आ सकते हो। हाँ भाई लेवल फोर होगा, पूरा लेवल फोर होगा तो आपको एयर ड्रॉप के लिए एलिजिबल किया जाएगा, वरना तो आपका जो लेवल फोर से नीचे नीचे होगा उनको वैसे ही ख़त्म कर दिया जाएगा। और लेवल फोर से ऊपर मैं आपको ये बताता चलूँ, जो लेवल फोर के ऊपर बैठा होगा उनको पता होगा एक मिलियन लोग भी नहीं आते उससे ऊपर। मोस्टली इसके देखो कितने इसके बोर्ड के यूज़र कितने हैं, बोर्ड के 27 मिलियन मंथली यूज़र है और इससे एक मिलियन लोग भी ऊपर नहीं आते होंगे लेवल फोर से ऊपर, ठीक है। मोस्टली लोग ऐसे ही ज्वाइन करके बैठे हुए थे। अभी आपने करना क्या है, अगर आप लेवल थ्री पे हो तो होपफुल रहना आपने, आप अपनी जितनी भी कोशिश हो सकती है डेली कम्बो लगाना है आपने। डेली कम्बो देखो यहाँ पे मैं लगा के बता देता हूँ, लास्ट पे है, उसके बाद ये है, फिर ये है। देखो आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, काफ़ी लोगों का ये जो डेली कम्बो एक्सेप्ट नहीं होता। एक्सेप्ट ना होने की वजह यार यहाँ पे यही होती है कि उन लोगों ने क्या किया होता है, ये नीचे एक वीडियो का ऑप्शन आता है, यहाँ पे देखो टास्क जैसे ही कंप्लीट करते हो तो आप अपना ये कम्बो कोड है लगा पाओगे। उसके अलावा एक व्हाट्सएप चैनल है, एक Telegram चैनल है जहाँ पे मैं ये शेयर कर देता हूँ कॉम्बो कोड, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा Not Pixel का। देखो अगर करना ही है तो आप Not Pixel को करो, उसको मैंने प्रॉपरली गाइड वीडियो बनाई है दो वीडियोस पहले, उसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन।